दोस्तों, आज हम लोग एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले हैं जिस पर अमूमन कोई भी साधारण इंसान बात नहीं करता है। हम लोग बात करने वाले हैं रिवेंज पॉर्न के ऊपर। लेकिन ये रिवेंज क्या होता है? रिवेंज मतलब बदला लेना। आप किसी चीज को पाना चाहते हैं, वो चीज आपको हासिल नहीं हुई है और फिर आप रिवेंज लेना चाहते हैं। एक प्रेमी अपनी प्रेमिका से बहुत कुछ चाहता है, लेकिन प्रेमी को वो चीज हासिल नहीं होती है तो वो रिवेंज के मोड में आ जाता है। तो ह्यूमन नेचर है जो कि अलग-अलग मोड्स के अंदर कंट्रोल होता है। जैसे हम लोग एसी को कंट्रोल करते हैं, अगर हमको बहुत ठंडी हवा लेनी है तो हम लोग उसका मोड चेंज करते हैं और मोड चेंज करते ही उसकी, उसका जो नेचर है वो बदलने लगता है। वैसे ही एक इंसान के अंदर बहुत सारे मोड होते हैं, उनमें से एक मोड है रिवेंज का मोड, और जैसे ही उस मोड के अंदर वो आता है इंसान, उसकी शख्सियत ही बदल जाती है। कोलकाता रेप केस के अंदर क्या हुआ, जब वो जो व्यक्ति था उसका मोड चेंज हुआ तो मोड चेंज होने से वो अपराध की दुनिया के अंदर चला गया। इसीलिए आज हम लोग देखेंगे कि रिवेंज रेप, रिवेंज पॉर्न क्या होता है और ये जो रिवेंज शब्द है इसको हम लोग बहुत अच्छे तरीके से समझने वाले हैं। चलिए समझते हैं आखिरकार कि रिवेंज पॉर्न क्या होता है। अगर कोई भी इंसान इसके अंदर फंस जाता है तो इससे बाहर कैसे निकल सकता है। अगर आपके साथ में ऐसी घटना होती है, किसी बच्चे के साथ में, किसी महिला के साथ में कोई घटना होती है, तो इससे बाहर कैसे निकल सकते हैं। इसके तमाम हम लोग लॉज के बारे में पढ़ेंगे कि आखिरकार पूरे विश्व में क्या लॉज हैं। कुछ सोशल मीडिया वेबसाइट्स ऐसी हैं जो कि आपको इसका सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाती हैं, लेकिन हमारे देश के अंदर इसको लेकर क्या कानून है इसके बारे में भी हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन का। लेकिन बहुत सारी महिलाएं इसको लेकर परेशान होती हैं। एक फोटो आप लोग यहां पर देख रहे हैं, यह है अली फजल। अली फजल बहुत बेहतरीन मूवीज जो है वो करते हैं, लेकिन क्या हुआ था, इनके साथ में भी रिवेंज पॉर्न की एक घटना हुई थी। इनकी एक न्यूड फोटोग्राफ जो कि सोशल मीडिया के ऊपर शेयर की गई थी, उसको लेकर बड़ा परेशान थे। लेकिन क्या उसके अंदर अली फजल जो है इनकी परमिशन ली गई थी? क्या इनसे अनुमति ली गई थी कि क्या वाकई में वो जो फोटोग्राफ्स है उसको सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया जाए, सेंड कर दिया जाए? चलिए बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोग हमारे 10,000 एमसीक्यू बैच के साथ में जरूर जुड़िएगा। हम लोग एसएससी, यूपीपीसीएस, जो भी वनडे एग्जाम्स है, रेलवे एनटीपीसी, जितने भी एग्जाम्स हैं उनके लिए जीके जीएस को कवर कर रहे हैं। History, polity, geography, economy, science topic wise अभी चल रहा है। ऑलरेडी हमारा सेशन रनिंग के अंदर है। कुछ दिन पहले हम लोग इस सेशन को शुरू कर चुके हैं 12 अगस्त से। इंडिपेंडेंस डे सेल आज भी चल रही है, तो आप लोग इस कोर्स को जरूर लीजिएगा, आप लोगों को सक्सेस जरूर हासिल होगी, क्योंकि आप लोग को पता है कि किस तरीके से मेहनत की जाती है इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। और आप लोग तो मुझसे जुड़े हैं तो बहुत मेहनत की जाएगी। 75 डेज का हार्ड चैलेंज, वाकई में अगर आपका सबकॉन्शियस माइंड गार्बेज से भरा हुआ है, आप अगर पोर्नोग्राफी देखते हैं तो कब आपका मोड चेंज हो जाए और मोड चेंज होकर आप रिवेंज की कैटेगरी में आ जाएं, ये कोई नहीं कह सकता है। तो आप कभी भी आपका मोड जो है वो चेंज ना हो, रिवेंज की कैटेगरी में ना आए, आप जरूर जो है वो 75 डेज का हार्ड चैलेंज को एक्सेप्ट कीजिए।
आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर जो भी पोर्नोग्राफी कंटेंट भरा हुआ है वो बाहर निकलेगा और आप सक्सेस को हासिल जरूर करेंगे। आप चाहे स्टडीज करते हो या आप लोग बिजनेस करते हो, तो जरूर आप लोग इस चैलेंज को एक्सेप्ट कीजिएगा। चलिए बात करते हैं। एक रिसर्च ये कहती है कि इंटीमेट जो इमेजेस होती हैं, abuse was more common among younger generations with 69% of 16 to 24 years old. 16 से 24 साल के जो लोग हैं उनके बीच में 69% जो पिक्चर्स हैं, 69% जो लोग हैं उनकी कोई ना कोई एक इंटीमेट इमेज जो है उसके थ्रू वो अब्यूज हो चुके हैं। फिर अगर 63% की बात करें जिनकी एज 25 से 34 के बीच में है, उनके भी ऐसे कई केसेस रिपोर्ट किए जाते हैं रिवेंज पॉर्न के। यहां पर देखिए रिवेंज पॉर्न क्या होता है। Revenge porn also known as image based sexual abuse, मतलब आपकी कोई ऐसी इमेज है जिसको मिसयूज किया गया है, आपकी विदाउट एनी परमिशन उसको सोशल मीडिया के ऊपर डाल दिया गया है, वो फोटो वायरल हुई, आपकी सोशल इमेज इंपैक्ट हुई, आपकी पॉलिटिकल इमेज इंपैक्ट हुई और आप जो है वो डिसअपॉइंटेड हो गए। लेकिन जब आपकी ऐसी फोटोग्राफ्स सोशल मीडिया के ऊपर जाती हैं जिसमें आपकी परमिशन नहीं थी और आपको कहीं ना कहीं उसके अंदर बहुत हानि होती है, तो उसको कहा जाता है कि वो एक रिवेंज पॉर्न है। लेकिन किया किसने? एक ऐसे व्यक्ति ने किया जो कि आपसे बदला लेना चाहता है। हो सकता है कि जो वो व्यक्ति चाहता हो वो काम आपने ना किया हो, आपने मना कर दिया हो कि मुझसे नहीं हो पाएगा। आपने कई बार ऐसा देखा होगा कि एक प्रेमी जो है वो प्रेमिका को प्रपोज करता है, प्रेमिका ने इनकार कर दिया, उसके बाद में एसिड अटैक की घटनाएं हमारे भारत के अंदर बहुत होती हैं। वो क्या है? एक रिवेंज है। लेकिन अगर हम लोग इसको देखें एज ए इमेज, तो वहां पर एक इमेज का यूज किया जाता है। हो सकता है कि वो फेक इमेज हो, आपका यानी कि चेहरा आपका नहीं हो, चेहरा जो है उसमें क्या किया कि चेहरा आपका यूज कर लिया, बॉडी किसी और की यूज कर ली, वो भी क्या है, एक रिवेंज के तौर पर देखने को मिलता है। लेकिन क्या बेसिकली ये हमेशा कोई ऐसा व्यक्ति करता है जो कि आपका लाइफ पार्टनर हो, है ना, रोमांटिक पार्टनर हो, क्या ऐसा होता है? नहीं। कोई फैमिली मेंबर्स भी हो सकता है, कोई आपका फ्रेंड भी हो सकता है, आपका को वर्कर भी हो सकता है, कोई भी जो है ऐसा इंसान जो कि आपके साथ में काम करता है, आपकी प्राइवेट इमेजेस को आपके बिना पूछे पब्लिक कर देता है और फिर आपको एब्यूज होना शुरू हो जाता है, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? रिवेंज पॉर्न कहते हैं। लेकिन आज मैं इस टॉपिक का जिक्र क्यों कर रहा हूं? आयरिस मतलब आयरलैंड की एक एक्ट्रेसेस हैं, उनके साथ में हाल ही में ऐसी घटना घटी।
वो बहुत फेमस एक्ट्रेसेस हैं, नाम मैं रिवील नहीं करूंगा क्योंकि न्यूज़पेपर्स के अंदर नाम नहीं था, लेकिन वहां पर एक टॉपिक नया एक जुड़ चुका था रिवेंज पॉर्न का। तो उनके साथ में ऐसी इमेजेस, उनकी जो इमेजेस थी उनको सोशल मीडिया के ऊपर शेयर किया गया, जिससे उनकी इमेज जो है वो पूरी तरीके से खराब हो गई। और तब से ये वर्ड जो है वो काफी चर्चा के अंदर था। मुझे लगा कि आप लोगों तक इसको जरूर पहुंचाना चाहिए, क्योंकि आपकी जो पर्सनल लाइफ है कई बार उसके अंदर ऐसी घटनाएं घट जाती हैं, लेकिन अक्सर हम लोग इंडियन सोसाइटी के अंदर ऐसी बातों को दबा देते हैं कि यार कल को अगर किसी को पता चला तो मेरे साथ में बहुत बुरा व्यवहार जो है वो होगा, मेरे साथ में अच्छा बिहेव नहीं किया जाएगा। लेकिन सोशल मीडिया के कुछ प्लेटफॉर्म्स ऐसे हैं, जैसे मेटा की बात करें तो मेटा के दो टूल किट हैं। पहला तो है take it down, take it down या फिर stop N C I I dot O R G. ये क्या होता है? ये बेसिकली टूल किट है। ये अगर आपके फोन के अंदर हैं तो आपके फोन के अंदर जितने भी फोटोग्राफ्स हैं उनको वो क्या करता है, खंगालता है और देखता है कि कहीं इसका मिसयूज तो नहीं किया गया है। जिस भी फोन के अंदर होगा वहां पर ये ऑटोमेटिक क्या करेगा कि एक इमेज, एक हम लोग कह सकते हैं कि थंब इंप्रेशन क्रिएट कर देता है एक्सेस करने के लिए। और जैसे ही आपके मोबाइल फोन के अंदर कोई भी ऐसी पिक्चर होगी जिसका गलत इस्तेमाल किया जा सकता है या हो चुका है, तो उसके बारे में ये इंडिकेट करता है। तो टेक इट डाउन एक टूल है मेटा का, और दूसरा ये वाला टूल है। लेकिन अगर मान लीजिए कि आपकी फोटोग्राफ जो है वो कहीं और सेल होती है, मतलब आपकी जो है वो कहीं पर भी उसका मिसयूज हो रहा है, तो भारत के अंदर रूल क्या है, अगर किसी महिला के साथ इस तरह की घटना होती है तो वह आईटी एक्ट 2008 के तहत सेक्शन 66 ई को यूज कर सकती है। इसमें दो सेक्शंस हैं, 66 ई और 354 सी। इसके तहत तीन साल की सजा और दो लाख का जुर्माना उस व्यक्ति के ऊपर होता है जिसने आपकी अनुमति के बिना, आपकी परमिशन के बिना आपकी जो पर्सनल इमेजेस थी उसका मिसयूज किया, एज ए पॉर्न कह सकते हैं हम लोग, ठीक है, या दोनों हो सकता है। अगर सेक्सुअल मैरिटल को सोशल किया जाता है तो 67 ए के तहत पांच साल और 10 साल तक जुर्माना हो सकता है। सेक्सुअल मैरिटियल मतलब शादीशुदा है और उसके बाद में कुछ गड़बड़ कर दी है तो फिर भी आपको सजा हो सकती है। महिलाएं इंडियन पीनल कोड के सेक्शन 504, 506 और सेक्शन 500 जब उनकी यानी कि मानहानि का वो केस कर सकती हैं और रिवेंज पॉर्न की शिकायत कर सकती हैं। तो ये तो है लीगल, यानी कि ये है एक लीगल अवेयरनेस कि वाकई में हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारे जो आ, हम लोग कह सकते हैं कि हमारे जो कानून के अंदर कहीं ना कहीं जगह है। लेकिन अगर बच्चों के साथ में ऐसा हो सकता है तो सीधे तौर पर national commission for protection of child rights जो है कमीशन, उसके पास में आप जा सकते हैं। आप लोगों को पता है कि 2005 के अंदर इसको बनाया गया था।
शिकायतें सुनने के लिए, ताकि बच्चों के ऊपर अगर कोई भी सेक्सुअल ऑफेंस हो रहा है, अगर महिलाओं के साथ में ऐसा हो रहा है, तो वो वुमेन कमीशन के पास में सीधे तौर पर जा सकती है और वो इस चीज की शिकायत कर सकती हैं। लेकिन सबसे पहला कदम यह होना चाहिए कि आप अपने नजदीकी पुलिस स्टेशन के अंदर इस मामले को दर्ज करें, या फिर महिलाएं हैं तो 1930 पर भी आप लोग कॉल कर सकते हैं कि आपके साथ, आपकी इमेजेस के साथ में छेड़छाड़ की जा रही है और आप किसी व्यक्ति के खिलाफ शिकायत दर्ज करना चाहते हैं। तो ये एक बहुत, मुझे लगा कि इस टॉपिक को जरूर लेना चाहिए, इसलिए मैंने आज इस टॉपिक को लिया है, क्योंकि ये आयरिस की एक एक्ट्रेसेस का साथ में हुआ है, लेकिन भारत के साथ में बहुत, भारत के अंदर बहुत सारी महिलाओं के साथ में हो सकता है या हो रहा होगा, लेकिन वो क्या करती हैं कि वो इस बात को दबा देती है। मैं चाहता हूं कि कहीं ना कहीं अगर किसी महिला के साथ में ऐसी घटना घटती है तो वो इसका एक सॉल्यूशन जो है वो साथ में लेकर चले कि हाँ ऐसा भी कुछ हो सकता है। ठीक है, तो सजा का प्रावधान है हमारे देश के अंदर और आप लोग इसकी शिकायत जरूर दर्ज करें। चलिए, जानकारी कैसी लगी मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आप लोग हमारे इस वन डे जीके जीएस बैच के साथ में जरूर जुड़िएगा। जितने भी वनडे एग्जाम्स हैं उनको क्रैक करने के लिए हम लोग जीके जीएस का बैच ऑलरेडी लॉन्च कर चुके हैं, आप लोग जुड़िएगा। इसमें डिस्काउंट चल रहा है, इंडिपेंडेंस डे सेल जो है वो अभी चल रही है। 75 डेज का हार्ड चैलेंज जो कि आपको पोर्नोग्राफी से दूर रखेगा, जिसमें 75 टेक्निक्स मैंने बताई हैं, ये साइंटिफिक और साइकोलॉजिक टेक्निक्स हैं जिससे आप लोग पोर्नोग्राफी से दूर रह सकते हैं। 75 रियल स्टोरीज में मैंने बताई हैं कि आखिरकार कुछ लोग जो कि पॉर्न के अंदर फंसकर अपनी जिंदगी जो है वो तबाह कर चुके हैं, ऐसा आप ना करें। तो 75 डेज का हार्ड चैलेंज एक बार जो है अपनी लाइफ के अंदर जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।